भांग के नशे में सवी करवाने चली इशान और रीवा की शादी बेहोश हुए इशान बाकी सीरियल्स की तरह ही सीरियल गुमे किसी के प्यार में भी होली के रंग देखने को मिल रहे हैं सवी इशान और रीवा तीनों भांग के नशे में कुछ ऐसा करने जाते हैं जिसे देख हर कोई हैरान रह जाता है रीवा की मा अपने घर पर भोसले फैमली को जिनर के लिए इनवाइट करती हैं लेकिन सवी को जान बूझ कर नहीं बुलाती ऐसे में रीवा जाती हैं सवी को पर्सनली इनवाइट करने इसी बीच रीवा इशान से मिलती हैं रीवा और इशान एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं इशान रीवा से कहते हैं कि ये हमारी शादी के बाद पहली हो ली है इस पर रीवा कहती है पर इशान हमारी शादी तो हुई ही नहीं है इसी बीच सवी भी आ जाती है और रीवा और इशान से कहती है कि तो अभी आप दोनों की शादी करवा देते हैं सवी इशान और रीवा की शादी के लिए सिंदूर लेकर आती है लेकिन इशान के हाथों से ये सिंदूर उड़ जाता है रीवा कहती है कि वो दूसरा सिंदूर लेकर आती है ऐसे में इशान बेहोश हो जाते हैं और सवी के गले लग जाते हैं अब इस होली सेलिब्रेशन के दौरान सवी कैसे मामा जी का असली चहरा भोसले फैमिली के सामने लेकर आती हैं ये देखना बड़ा ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है For more entertainment updates, do subscribe News Asteria